Hello everyone, welcome to studybysandeeprohilla. Friends, आज की इस वीडियो में एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है। तो देखिए, हरियाणा के अंदर सीईटी मेंस का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाना है और उसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। तो देखिए, अब क्या मांग की गई है। हरियाणा के आईटीआई डिप्लोमा होल्डर्स की हाई कोर्ट से मांग हुई है। तो ग्रुप सी पदों के लिए आईटीआई होल्डर्स का दोबारा से सीईटी हो या फिर पाँच से दस मार्क्स ग्रेस कर दिए जाएं। तो डिप्लोमा होल्डर्स जो भी हैं आईटीआई वाले, उन्होंने हरियाणा हाई कोर्ट में अपील दर्ज की है कि या तो उनका सीईटी दोबारा से कंडक्ट करवाया जाए या फिर उनके पाँच से दस मार्क्स बढ़ा दिए जाएं। तो ये क्यों बोला गया है, इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं एक बार। हाई कोर्ट ने याचिका निपटाई, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को प्रतिवेदन दें, आयोग उस पर फैसला करेगा। तो हरियाणा के कुछ आईटीआई डिप्लोमा धारकों ने पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट में याचिका दायर करके मांग की है कि ग्रुप सी पदों के लिए आईटीआई होल्डर्स के लिए सीईटी दोबारा हो या पाँच से दस ग्रेस मार्क्स दिए जाएं। हाई कोर्ट ने याचिका का निपटान करते हुए कहा कि याचिकाकर्ता अपना प्रतिवेदन हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के पास चार सप्ताह में दे। आयोग इस पर चार सप्ताह में फैसला करे और जो भी जिन्होंने याचिका दायर की थी उनको सूचित करे। हाईकोर्ट ने कहा कि इस अदालत के पूर्वावलोकन में नहीं है कि राज्य को सलाह दे कि इन पदों के लिए उम्मीदवारों पर विचार करने के लिए कितनी कट ऑफ रखी जाए, मगर याचिकाकर्ता अपना प्रतिवेदन आयोग को दे सकता है। तो सीईटी में फेल आईटीआई होल्डर्स ने यह दी थी दलील। तो देखिए क्या दलील दी है। आईटीआई होल्डर्स ने याचिका में कहा कि ग्रुप सी पदों के लिए विज्ञापन निकला है, इसके लिए ग्रुप सी के सीईटी में पास होना जरूरी भी रखा गया है। जनरल कैटेगरी को पचास और जो भी रिजर्व कैटेगरी है उनके लिए फोर्टी परसेंट अंक न्यूनतम चाहिए। उन्होंने कहा कि आईटीआई होल्डर्स हैं, जबकि ग्रुप सी के लिए ज़्यादा शैक्षणिक योग्यता वाले उम्मीदवार भी बैठे, जबकि आईटीआई होल्डर्स होने के कारण उन्होंने ऊंची शिक्षा, जनरल नॉलेज कम पढ़ा है। आईटीआई डिप्लोमा से संबंधित छः हज़ार चार सौ छियासी पद आईटीआई डिप्लोमा शैक्षणिक योग्यता वाले भरे जाने हैं। इसके अलावा एक हज़ार और पद हैं। कुल पदों का चार गुना हो मुख्य परीक्षा के लिए बुलाया जाना है, यानी कि अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा उम्मीदवारों की आवश्यकता है, जबकि आईटीआई होल्डर्स लगभग पंद्रह हज़ार से सत्रह हज़ार ही पास हुए हैं। याचिकाकर्ता जनरल कैटेगरी और आरक्षित कैटेगरी में न्यूनतम अंक भी प्राप्त नहीं कर सके हैं। यह समानता के अधिकार का उल्लंघन है, इसलिए या तो आईटीआई होल्डर्स का सीईटी अलग हो या पाँच से दस ग्रेस मार्क्स दिए जाएं।
उसके बाद ग्रुप सी के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता दस जमा के प्लस टू के बराबर मानी गई है। हरियाणा सरकार ने ग्रुप सी पोस्ट के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता दस जमा दो इनके प्लस टू कर दी है। इस संबंध में शुक्रवार को पत्र जारी कर दिया जाए गया है, जहां न्यूनतम योग्यता दसवीं बिना पॉलिटेक्निक या आईटीआई के बगैर थी, वहां अब अन्य जो पोस्ट रखी गई है, क्वालिफिकेशन रखी गई है, वो प्लस टू पास की रखी गई है। सभी विभाग इसका संशोधन कर सकते हैं। क्लर्कों को मिलेगा खाली पीरियड का लाभ। तो उसके बाद देखिए क्लर्कों के लिए क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है। मुख्य सचिव कार्यालय ने शुक्रवार को पत्र जारी कर स्पष्ट किया कि विज्ञापन संख्या पाँच स्लैश दो हज़ार उन्नीस के तहत क्लर्क पद पर जिन उम्मीदवारों का पहली और दूसरी चयन सूची में नाम था, पहले विभाग से दूसरे विभाग में ज्वाइन करते समय जो पीरियड खाली था उसे अब कंपलसरी वेटिंग पीरियड माना गया है। इस पीरियड का उन्हें सर्विस और सीनियरिटी में लाभ मिलेगा, उनका वेतन प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो ये तो क्लर्क वालों के लिए बात थी जो 2019 का बैच निकला था। तो आईटीआई वालों ने यहाँ पर मांग की है कि भाई उनके लिए या तो दोबारा से सीईटी किया जाए या फिर पाँच से दस मार्क्स उनके बढ़ा दिए जाएं। तो ये आईटीआई होल्डर्स की डिमांड है हाई कोर्ट को। तो हाई कोर्ट ने इसको मना कर दिया है कि भाई आप एचएससी ऑफिस में जाएं और वहां से कंफर्मेशन लें। तो देखिए कैंडिडेट, मैं बताना चाहूँगा, ऐसा तो कोई प्रावधान नहीं है कि एक बार सीईटी कंडक्ट हो गया है और रिजल्ट आ चुका है, अब मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो दोबारा से तो एग्ज़ाम लेना बहुत ही मुश्किल है और ऐसा हो भी नहीं सकता, क्योंकि एक फिक्स कर दिया था कि भाई फिफ्टी परसेंट जनरल वालों को और फोर्टी परसेंट रिजर्व कैटेगरी को यहाँ पर लेके आना कंपलसरी था। जो भी कैंडिडेट नहीं लेके आए तो वो सरासर बाहर होंगे। तो ऐसा तो कोई प्रावधान नहीं किया जाएगा इसके लिए। ये तो जो भी मांग रखी गई है सरासर गलत है। तो बाकी देखते हैं आयोग क्या फैसला लेता है इसके बारे में। तो फ्रेंड्स, एक इन्फॉर्मेशन थी जो आप सबसे शेयर करनी थी। I hope आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स एक बात और, जो भी कैंडिडेट ये मांग कर रहे हैं उनके मार्क्स जो क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं सीईटी को, तो उन कैंडिडेट से मेरी सलाह है कि वो आगे होने वाला सीईटी तो उसके लिए तैयारी करें, उसके लिए प्रिपरेशन करें। तो पोस्ट आगे भी बहुत सारी निकलेंगी, जैसे ग्रुप डी की आने लग रही है, अभी नवंबर में सीईटी का एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा। तो इसके बाद 2024 में भी सीईटी एग्ज़ाम कंडक्ट होगा, उसमें भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो अपनी तैयारी को कंटिन्यू करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।